सब्सक्राइब करें मेरे चानल आइटोरियन को और बेल आइकन दबाए लेटेस्ट वीडियो के लिए हेलो एव्रिवन मेरे चानल आइटोरियन में आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में आप स्ट्रक्चर की एरे की यूज को देखेंगे अगिन विडाओट फुर्द आदोट्स अंडरस्टेजंट इन फ्रोग्राम इस प्रोग्राम में स्टूडेट एक स्ट्रक्चर डेकलेयर की आगया है notice यहां student ID and student name members है जिसमें student name array है जिसका size 20 है main function में सबसे पहले student structure का object बनाया गया है But notice ये object std1, std2 and std3 ना होके direct std array है जिसका size 3 है इसका मतलब इस structure में तीन student का student id and student name store किया जा सकता है Next lines में यही किया गया है सबसे पहले std0.student id उसके बाद std0.student name में values store किया गया है Similarly others std array में भी values store किया गया है End में इन तीनों std structure arrays के values को print किया गया है अब चलिए इसे run करते हैं और आप screen पे output देख सकते हैं उमीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को subscribe करे, वीडियो को like करे, comment करे और share करे Thank you